पुरानी रंजिश के चलते पांचपावली निवासी आरोपी वीरेंद्र और बाबू बकरी रामगढ़िया, अच्छी उर्फ अश्विन इंदुरकर, साथ ही संकी यशोदास अरविंद परमार को गिरफ्तार किया गया था। इन तीनों ने मिलकर लश्करी बाग के रोहन बियाडे के निर्मम हत्या कर दी थी। इस मामले में आरोपी अच्छी इंदुरकर का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है, जिसमें पुलिस वाहन में बैठकर वह खुलेआम अपने दोस्तों से कह रहा है कि आज जेल कल बेल, फिर वही पुराना खेल।
पुरानी रंजिश में लश्करी बाग में बाबू बकरी गैंग ने रोहन बियाड़े के गत दिनों हत्या कर दी थी और इसी हत्या के आरोप में पांचपावली पुलिस ने आरोपी वीरेंद्र उर्फ बाबू बकरी रामगढ़िया, अच्छी उर्फ अश्विन इंदुरकर और सैकी उर्फ यशोदास अरविंद परमार लश्करी बाग निवासी को गिरफ्तार किया था। इस मामले के आरोपी अच्छी इंदुरकर का एक वीडियो सोशल मीडिया पर इन दिनों जमकर वायरल हो रहा है।
अच्छी भाई बोला।
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
फिर वही पुराना के
मेरी जान।
गाना बजाओ।
भांजा बोलते
चाकू मारते।
कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये?
करना मत क्या, आने के बाद पचास लाख की टिप।
बेटा तुमसे ना हो पाएगा, हमें तुम्हारे लक्षण बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा है, तुमसे ना हो पाएगा।
हाँ
हाँ सुन बाबा।
ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
मी येतो बा भेटायला।
नाही नाही नाही
तब दे दे, तब दे दे।
वाला जॅकेट देऊन दिला राहता सही झाला राहता, आता जो नवावाला घेऊन आणलो।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
इस वीडियो में पुलिस वाहन में बैठकर अच्छी खुलेआम कह रहा था कि आज जेल कल बेल, फिर वही पुराना खेल। ये वीडियो उस समय का है जब उक्त हत्याकांड के मामले में अच्छी को पुलिस कोर्ट में ले गई थी और कोर्ट के बाहर पुलिस वाहन में बैठे अच्छी से मिलने उसके कुछ दोस्त आए हुए थे। वह खिड़की से झांक कर दोस्तों से उक्त बातें कर रहा था और इसी समय किसी ने उसका वीडियो बना लिया, जो कि इन दिनों सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। गौरतलब रहे कि बाबू बकरी गैंग ने रविवार को मौका पाकर रोहन की चाकू, फर्श व ईंट के टुकड़ों से हमला कर निर्मम हत्या कर दी थी और इसी हत्या के आरोप में पांच पावली पुलिस ने आरोपी बाबू बकरी, सैकी और अच्छी को गिरफ्तार किया था। INBCN News के लिए कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट।